जिस चीज़ का डर था वही हुआ, इंडिया की बैटिंग न्यूजीलैंड के सीमर्स के आगे फ्लॉप होगी। हमें तो साउथी का डर था, ट्रेंट बोल्ट का डर था, लेकिन जैमिसन बाजी ले गए। जिस चीज़ का डर था, हर किसी ने यही बात की थी कि न्यूजीलैंड के सीमर्स इन पिचेस पे छोड़ेंगे नहीं इंडिया को, और वही हुआ, इंडिया डरता हुआ नज़र आया ऑल ओवर the match. अगर बात की जाए कल के दिन की, तो सबसे पहले तो कल का दिन का क्रेडिट जाता है इंडिया को, बहुत अच्छा इन्होंने खेला, जितना स्विंग था बॉल में काफ़ी अच्छा इन्होंने फेस किया बॉलिंग को। कोई इसको बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर सका, किसी ने 50 नहीं किए, लेकिन अच्छा था, स्टेबल 146 पे 3 आउट से कल के। लेकिन आज क्या हुआ इंडिया को, सिर्फ और सिर्फ 110, 120, और अगर 150 भी कर जाते तो वेल डन स्कोर होना था, 300 लग जाना था स्कोर बोर्ड के ऊपर। लेकिन इंडिया की बैटिंग फ्लॉप होगी। सबसे ज़्यादा इसका जो क्रेडिट जाता है जिसने इस बैटिंग को फ्लॉप करा है वो है ऋषभ पंत। भाई तू वनडे खेल रहा है, टी ट्वेंटी खेल रहा है, पहली बॉल से शुरू हुआ है, इतने उसको चांसेस मिले जैमिसन की बॉल के ऊपर, लेकिन वो बंदा बाज नहीं आया। कितनी बार उसने बॉलिंग को मिस की है, लेंथ पकड़ नहीं पा रहा है और हिट करने जा रहा है। उसको कोई समझा दे ये कि ये टेस्ट मैच है, ये टी ट्वेंटी नहीं है जहाँ पे आप एक सेंचुरी मार दो तेज़ खेल के तो आप मतलब हर मैच में ऐसे कर दोगे। ये टेस्ट मैच है, ये इंग्लैंड की पिचेस हैं, ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है। रही बात बाकी इंडियन बैटिंग की, तो एक जिसको कह सकते हैं शॉर्टफॉल आ गया कि किसी प्लेयर ने भी 50 नहीं की, लेकिन इनकी दूसरी बारी तो आनी है, अभी टेस्ट मैच बहुत पड़ा है। रही बात इंडिया ने जो कम स्कोर कर दी है, टेंशन तो हर किसी को हो रही है, क्योंकि न्यूजीलैंड ने अगर यहाँ पे 60-70 की लीड चढ़ा दी तो फिर इंडिया को मुश्किल हो जानी बहुत ज़्यादा। इंडिया को किसी भी तरीके से इनको आउट करना, जो कि नज़र नहीं आ रहे वो आउट होंगे इतनी जल्दी, लेकिन दुआई कर सकते हैं। और जिस चीज़ का डर है, मुझे तो अभी सब अब्दुल्ला के मैसेज आने लग गए हैं, उमर के मैसेज आने लग गए हैं, भाई और क्या हुआ तुम्हारी इंडियन बैटिंग को, क्योंकि मैं इंडिया को सपोर्ट कर रहा हूँ, मैं अपसेट हूँ, क्योंकि मैं जब, जब कोहली आउट हुआ है, I was like यार ये क्या हो गया, मतलब कि मुझे इससे उम्मीद थी सेंचुरी मार जाएगा, कोहली इतना ज़बरदस्त खेल रहा था, लेकिन कोहली को बॉल समझ ही नहीं आया। kyle jamieson की जितनी तारीफ़ें की जाएँ कम है, क्या ज़बरदस्त उसने किस लेंथ पे बॉलिंग की है, एब्सोल्युटली फैंटेस्टिक kyle jamieson, बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग उसने की है। उसके अलावा बात की जाए बाकी बॉलर्स की, तो उन्होंने भी बहुत अच्छी बॉल की। अब वक्त आ गया इंडियन बॉलिंग का, बुमराह, ईशांत शर्मा, मोहम्मद शमी, इनको लीड करना है फ्रंट से। स्पिन ट्रैक नहीं है ये, क्योंकि हमने देखा है सारे फास्ट बॉलर को ही फ़ायदा हुआ है। मुझे लग रहा था कि इंडिया ने गलती कर ली अश्विन और जडेजा को खिला के, एक को ही खिला लेते, लेकिन अब कुछ भी कह सकते हैं, क्या पता आगे जाके ये दोनों कारामद साबित हों, क्या पता सिराज को अगर चांस देते तो ज़्यादा फ़ायदा होता है, लेकिन अब कुछ नहीं कह सकते, अब तो मैच शुरू हो गया है। रही बात इंडिया की बैटिंग की ओपनर्स की, तो ओपनर्स ने अच्छा स्टार्ट दिया था, अगर उसको 50 प्लस भी ले जाते तो ज़्यादा अच्छा होता। अब यही दुआ कर सकते हैं कि इंडिया जल्द से जल्द इस मैच में बच जाए और ट्रॉफी जीत ले। इंशाल्लाह टेस्ट के सेशन के बाद दोबारा से आपके पास आएंगे और बात करेंगे आज के पूरे दिन के ऊपर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।